तो कैसे हो आप लोग?
तो कैसे हैं आप लोग?
तो दोस्त वो लोग चूतिए हैं जो लोग realme 5i को नहीं लेते हैं। मेरा दोस्त है ना एक मेला राम,
मेलाराम।
वो realme 5i को लिया है, अब चूतिया नहीं है क्योंकि उसने realme 5i को लिया है, समझे? आप लोग भी realme 5i को ले सकते हो। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको realme 5i के पूरा स्पेक्स बताऊंगा और मेरे दोस्त ने इसे कितने में ख़रीदा है वो भी बताऊंगा और इसका हम लोग अनबॉक्सिंग भी करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, हमारे चैनल दीप्ति को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। तो गाइस मेरे दोस्त ने इसे ऑफलाइन स्टोर में लिया है, ऑनलाइन स्टोर में लेता तो बहुत ही सस्ता पड़ता। तो प्राइस मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, पूरा लास्ट तक देखना। और सबसे पहले हम बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो, तो गाइस इस फ़ोन में आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलता है जो लगभग दिन भर चलेगा और गेम खेलोगे तो दस बारह घंटे तो चल ही जाएगा आराम से। पीछे में एक क्वाड कैमरा देखने को मिलता है, मतलब चार कैमरा देखने को मिलता है जिसका कोई उपयोग ही नहीं है, एक ही कैमरे का उपयोग है। और 6.5 इंच का एक आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिलता है जो फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ आता है। और इसका प्रोसेसर की बात करें तो इस फ़ोन में आपको स्नैपड्रैगन 665 AI processor देखने को मिलता है। अब मैंने तो फ्रंट कैमरे के बारे में बताना ही भूल गया, इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों अब इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं अंदर बॉक्स में हमको क्या क्या देखने को मिलता है। तो गाइस चलिए अब इस फ़ोन को अनबॉक्स करते हैं। तो इस रेपर को निकालते हैं और देखते हैं आखिर फ़ोन के अंदर क्या क्या मिलता है। तो जल्दी फट जल्दी निकल निकल, अरे फट गया यार पूरा बॉक्स ही। वैसे ना ये रेपर निकालने का मज़ा ही कुछ और है। रियलमी वालों ने ना इसके अंदर मोटर फिट करेला है, देखो कैसे आराम से निकल रहा था। और सबसे पहले ऊपर में हमको एक सेक्शन देखने को मिलता है जिसमें हमको सिम इजेक्टर पिन और कुछ वारंटी कार्ड देखने को मिलता है जिसे कोई नहीं पढ़ता, मैं भी नहीं पढ़ता, आप भी मत पढ़ना। मैं ऐसा सजेस्ट कभी नहीं करूँगा आपको कि वारंटी कार्ड को पढ़ो करके। चलो इसको साइड में रख देते हैं। और उसके बाद हमें अपना मोबाइल देखने को मिलता है जिसके ऊपर एक चुतिया सा झिल्ली देखने को भी मिल जाता है प्रोटेक्शन के लिए। और हम इस झिल्ली को भी निकाल देंगे क्योंकि हमें मोबाइल चला कर देखना है, तिजोरी में नहीं भरना है। तो फ्रेंड्स ये जो फ़ोन है ना लुक के मामले में उतना खास नहीं दिख रहा है क्योंकि अगर पीछे में ग्लासी फिनिश देता ना तो बहुत ही अच्छा दिखता। ग्लास तो दे नहीं सकते रियलमी वाले, कंजूस है, मुझे भी पता है। और देखते हैं इसके बॉक्स में हमें क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स के अंदर हमें एक माइक्रो यूएसबी केबल देखने को मिलता है और ये माइक्रो यूएसबी है, मुझे पता है, मैं होशियार हूँ। और इसमें आपको 10 वाट का चार्जर भी देखने को मिलता है, मैंने स्पेसिफिकेशन में पढ़ा है और यहाँ पर भी देखो लिखा हुआ है 10 वाट का चार्जर। तो अब हम इस डब्बे को और उसके सामानों को साइड में रख देते हैं और चलाते हैं फ़ोन को।
तो ये जो फ़ोन है डिस्प्ले तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है और इसके अंदर जो भर भर के ब्लॉटवेयर है वो भी बहुत अच्छे दिख रहा है। और इसका जो कैमरा है, कैमरा तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है, हालांकि मेरा फेस नहीं दिख रहा है फ्लैश लाइट की वजह से, लेकिन मैं अभी घर के बाहर जाऊंगा और वहां पर फ़ोटो खींचकर अभी आपको दिखाऊंगा। तो ये रहा फ्रंट कैमरे का फ़ोटो और ये बैक कैमरे का फ़ोटो। और माइक्रो मोड को चेक करने के लिए हमारे घर में फूलों का पेड़ नहीं है, इसलिए हम छड़ का फ़ोटो खींच रहे हैं। वैसे इसमें जो माइक्रो मोड वाला जो कैमरा लगा है, जो माइक्रो कैमरा है, उसमें बहुत ही अच्छा डिटेल है। और इसका जो वाइड एंगल लेंस है उसमें हल्का सा डिटेल का कमी है, हल्का सा ब्लरी इमेज है। तो इस फ़ोन में आपको कलर ओ एस सिक्स देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छा है, बहुत ही स्मूथ चल रहा है। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा कलर ओ एस सिक्स और realme 5i भी। और बहुत ही जल्दी मैं इस फ़ोन का रिव्यू भी लाने वाला हूँ, मतलब इसमें गेमिंग कैसा रहता है और गेमिंग के लिए ये जो फ़ोन है ये कैसा रहता है, तो उसके लिए अभी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो गाइस मेरे दोस्त ने इस फ़ोन को ऑनलाइन नहीं ख़रीदा है, इसे ऑफलाइन किसी दुकान में जाकर ख़रीदा है। मैं भी गया था लेने के लिए, तो क्या वो जो दुकान वाले लुच्चे हैं ना, वो लोग एक हज़ार एक्स्ट्रा ले लिए हमसे, क्योंकि अभी ऑनलाइन मिल नहीं रहा है और ऊपर से लॉकडाउन है, तो हम लोग ग्रीन जोन में है इसलिए दुकान पर जाकर ले लिए। तो जो दुकान वाले हैं वो हमसे एक हज़ार एक्स्ट्रा लिए, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि आप ऑनलाइन ही मंगाएं, क्योंकि उसमें आपका एक हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ जो भी है आपका बचत हो जाएगा। तो गाइस ये जो फ़ोन है इसका प्राइस अभी जो ऑनलाइन है वहाँ पर ग्यारह हज़ार रुपये, लेकिन दुकान वालों ने हमसे बारह हज़ार दो सौ रुपये लिया है। तो ऑफलाइन में तो बहुत ही महंगा पड़ा और ऑफलाइन में जो लिए उसके हिसाब से बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है ये फ़ोन। और अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो ये जो फ़ोन है बहुत ही अच्छा है, बहुत ही। तो मैं सजेस्ट करूँगा आप ऑनलाइन ही लो। तो गाइस आपको ये फ़ोन का अनबॉक्सिंग वीडियो कैसा लगा ये बात नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आए तो कम से कम realme 5i के लिए वीडियो को लाइक कर लेना, हमारे चैनल दीप्ति की को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।
I have you.